दोस्तों, आपने देखा होगा काफ़ी सारे लोग स्टोरी पे मेंशन करते हैं, यानी कि उनका स्टोरी दो दो आईडी पे शो होता है। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर किसी को मेंशन कर दूँ तो मेरे आईडी पे भी वो स्टोरी शो होगा और मैंने जिसको मेंशन किया है उसके आईडी पे भी स्टोरी शो होगा। कुछ इस प्रकार से अगर आप भी किसी को भी स्टोरी में मेंशन करना चाहते हैं, अगर आपको नहीं मालूम instagram par story mention कैसे किया जाता है तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखते रहिए। वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा तभी आपको एक एक चीज़ समझ में आएगा। और इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो instagram par story mention करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे जैसे आप instagram पे आ जाते हैं, आपको स्टोरी यहाँ पे सबसे पहले लगाना है, उसके बाद ही मेंशन का ऑप्शन आएगा। और यहाँ पे story mention करने के बाद उसके बाद वाला प्रोसेस क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा, जिससे दोनों आईडी पे आपका स्टोरी शो हो। तो यहाँ पे सबसे पहले स्टोरी लगाने के लिए आप यहाँ पे प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपका गैलरी खुल जाएगा। यहाँ पे हम मैनेज पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट मोर फोटो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अपना गैलरी से कोई भी एक फोटो ले लेते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए मैंने यहाँ पे ये वाला फोटो सेलेक्ट कर लिया। फोटो लेने के बाद आपको यहाँ पे अलाउ वाला जो बटन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। आपका फोटो यहाँ पे आ जाएगा। फिर से आपको यहाँ पे फोटो पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा फोटो यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे फोटो आने के बाद आप जिस किसी को भी मेंशन करना चाहते हैं तो इसका यहाँ पे दो तरीका है। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको कोई फिल्टर लगाना है तो आप वो भी लगा सकते हैं। अगर आपको कोई म्यूजिक या फिर जो है गाना लगाना है तो वो भी आप यहाँ पे क्लिक करके लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब आप अपना हिसाब से लगा लीजिएगा। मैं आपको बताता हूँ मेंशन करने का तरीका। तो यहाँ पे दो तरीका है मेंशन करने का। पहला तरीका यहाँ पे डबल ए का जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के बाद आपको सिंपली एट द रेट वाला बटन इस्तेमाल करना है। यहाँ पे जो एट द रेट का बटन होता है कीबोर्ड में, ये आपको टाइप करना है और जिसको भी आप मेंशन करना चाहते हैं उसका यूज़र नेम यहाँ पे डाल दीजिए। उसका नाम भी यहाँ पे लिखिएगा ना तो नीचे के साइड में उसका आईडी आ जाएगा। सिंपली डायरेक्ट आप यहाँ पे क्लिक करके उसका आईडी को मेंशन कर सकते हैं। उसका सिंपली आपको यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक आईडी मैंने मेंशन कर दिया, ठीक है। ये रहा पहला तरीका। मैं आपको अब दूसरा तरीका बता देता हूँ। सिंपली आपको यहाँ पे स्टिकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो डबल ए के बगल वाला ऑप्शन है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आपको मेंशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से म्यूजिक का भी ऑप्शन होता है और मेंशन का भी ऑप्शन होता है। आपको मेंशन पर क्लिक करना है और यहाँ पे उसका नाम आपको यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे डायरेक्ट आप उसका आईडी का नाम यहाँ पे डाल दीजिएगा तो भी यहाँ पे उसका आईडी नीचे के साइड में आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने दो तीन ही वर्ड डाला है और नीचे के साइड में आईडी आ गया। सिंपली हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे वो आईडी मेंशन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मेंशन होने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पे स्टोरी को लगा देना है और यहाँ पे आपको शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे डन पे क्लिक करते आपका स्टोरी यहाँ पे लग गया। अब यहाँ पे आपने जिसको मेंशन किया है उसके पास एक मैसेज जाता है, एक चैट जाता है। जैसे आपका यहाँ पे स्टोरी अपलोड हो जाएगा उसके पास एक मैसेज चला जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे अपना दूसरा आईडी ओपन करके दिखा देता हूँ जिस पे मैंने मेंशन किया है। मैंने यहाँ पे अपना दूसरा आईडी ओपन कर लिया और यहाँ पे हम मैसेज पे आते हैं। अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे स्टोरी mention किया था तो यहाँ पे इस चैट के अंदर वो वाला स्टोरी आ जाएगा जो मैंने यहाँ पे mention किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे अगला बंदा सिंपली क्या करेगा, यहाँ पे एड टू योर स्टोरी पे क्लिक करेगा और यहाँ पे क्लिक करते वो स्टोरी दोनों आईडी पे पोस्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लोडिंग ले रहा है। सिंपली यहाँ पे शेयर पे क्लिक करते दोनों आईडी पे story mention हो जाएगा, यानी कि एक एक स्टोरी दोनों आईडी पे शो होगा। मैं यहाँ पे आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ तो आप देख सकते हैं ये वाला स्टोरी यहाँ पे भी शो हो रहा है और उस आईडी पे भी शो हो रहा है। कुछ इस प्रकार से आप भी इंस्टाग्राम पे story mention कर सकते हैं। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।